Hello everyone, welcome to RCC classes powered by Rajasthan coaching classes. मैं हूं दिनेश कुमार सिंह, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आरसीसी के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं, हम प्रैक्टिस सेट हमारा चल रहा था और मिसिंग नंबर पे हमने बात कर रखी थी। मिसिंग नंबर पे ऑलरेडी हमारी दो क्लासेज हो चुकी हैं, आज हमारी तीसरी क्लास है, यानी कि प्रैक्टिस सेशन थर्ड है, जिसके अंदर हमसे 12 से 15 क्वेश्चन करने वाले हैं, जो भी टॉप लेवल के क्वेश्चन होंगे। कल के क्लास में बड़ा ही शानदार क्लास रही, सबका आपका आंसर रहा, आपके आंसर की स्पीड इतनी ज़्यादा थी जैसे कि कोई बुलेट ट्रेन चल रही हो। तो आज भी वैसे ही आपको आंसर अपने फटाफट आंसर करने हैं और चेक करना है अपनी तैयारी को। तो चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन आपका मैट्रिक्स का है, जो आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा। आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा ऑप्शन आएगा, A B C D में से कौन सा आंसर होगा। तो मैं 15 सेकेंड आपका आंसर का वेट करता हूं और फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन पे। लिखा है ACE और आगे ही ऐसे क्रम चल रहा है GI question mark MOQ। तो आपको चेक करना है यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। देखिए, देखा जाए तो ये जो क्वेश्चन है ये सीरीज से डायरेक्ट हम सॉल्व कर सकते हैं। सीरीज से कैसे, बहुत बढ़िया। देखिए कैसे करेंगे कि ये जहाँ लिखा हुआ है ए लिखा हुआ है, ए से हम सी गए, सी से ई गए, इसका मतलब क्या हुआ, ए एक नंबर पे आता है, सी 3 नंबर पे आता है और ई 5 नंबर पे आता है। इसका मतलब हमने यहाँ 2 ऐड कर दिया और फिर हमने 2 ऐड कर दिया, तो इसका मतलब दो दो के गैप से हमारा अल्फ़ाबेट निकल के आ रहा है। सेम वही काम हमें नीचे करना है। जी के बाद में आई, आई के बाद में क्या आएगा, के, क्योंकि हमें यहाँ गैप सेम देखना है तो के आएगा ऑप्शन हमारा के। तो अब हमारे पास ऑप्शन 2 हैं, के के 2 ऑप्शन है, तो साथ में हमारे नंबरिंग भी हमें चेक करनी पड़ेगी। तो नंबरिंग में देखिए यहाँ 2 4 फिर 6, यानी कि 2 में हमने 2 ऐड किया तो 4 आया और 4 में हमने 2 ऐड किया तो हमारे पास 6 आ गया। शायद ऐसा कुछ हो सकता है लॉजिक। आगे चल के देखते हैं, तो आगे लिखा है 3 5 और फिर आगे क्या आएगा। देखिए अगर 2 के अंदर 2 जोड़ दे तो हम 4 आ गया, ठीक है, फिर 4 के अंदर 2 जोड़ दे तो 6 आ गया। अब नीचे यहाँ देखिए तो 3 में 2 जोड़ दे तो 5 आ गया और 5 में अगर 2 जोड़ दे तो 7 आया, यानी कि यहाँ तो दोनों ही ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब ये लॉजिक नहीं लगेगा। फिर लॉजिक लगेगा क्या, लॉजिक होगा कि अगर इन दोनों 2 और 4 को आपस में जोड़ दे तो 6 बन रहा है, ऐसे ही हम 3 और 5 को आपस में जोड़ देंगे तो 8 बन जाएगा। तो के हमारे पहले से निकला था और 3 और 5 8 हो गए, यानी कि के 8 हमारा परफेक्ट आंसर होगा। शायद इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन फिर से एक वैसा ही है जिसमें अल्फ़ाबेट आपको दिए गए हैं और क्वेश्चन मार्क की जगह आपको कौन सा अल्फ़ाबेट आएगा ये बताना है। तो बताइए फटाफट कि कौन सा आंसर आएगा। Option A B C D P Q O T, बताना है आपको कौन सा ऑप्शन होगा।
देखिए जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए अल्फ़ाबेट का या कोई सीरीज का हो या मिसिंग नंबर का हो, तो आपको सबसे इजी बनाने के लिए आपको एक काम करना होता है। जहाँ भी आपको नंबर सॉरी अल्फ़ाबेट दिख जाए वहाँ आपको क्या करना होता है, वहाँ उनके नंबर लिख देने होते हैं। जैसे कोई भी अल्फ़ाबेट है उसका नंबर लिख देना है। अगर आपको उनके क्रम नंबर याद हैं तो आप ये इस टाइप के क्वेश्चन बड़े ईजी से कर सकते हो। जैसे बी के पास होता है 2 नंबर, यानी कि बी 2 नंबर पे होता है, जी 7 पे होता है और एल 12 पे होता है। आपको अगर ये नंबर याद है तो शायद ये क्वेश्चन आप बड़े ईजी से कर सकते हो। वैसे ही आगे देखें तो सी आता है 3 नंबर पे, एच आता है 8 नंबर पे, एम आता है 13 नंबर पे। आ रहा है इतने समझ में? अब देखो इनको कंप्लीट करके देखते हैं कि ये बना कैसे। अगर हम 2 से 5 चलें तो हमें क्या करना पड़ेगा, 2 से 5 चलने के लिए हमें इसके अंदर सॉरी 7 चलने के लिए हमें इसके अंदर 5 को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ फिर से 7 में 5 ऐड करेंगे तो हमारे पास 12 निकल के आ जाएगा। 3 में हम 5 ऐड करेंगे तो हमारे पास 8 निकल के आएगा और 8 से हम अगर 5 को ऐड कर दें तो हमारे पास 13 बन के आता है। सेम अगर एल हमारे पास कितने नंबर पे आता है, एल हमारे नंबर पे आता है 12 नंबर पे, और एल के अंदर हम कितना जोड़ दें, 5 ऐड कर दें तो कितने बन जाएंगे 17, और 17 नंबर पे हमें पता है क्वेश्चन ऑफ क्यू आता है, तो क्यू आएगा हमारा आंसर। तो हमारा direct perfect answer, direct answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। देखिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिर से एक मैट्रिक्स दे रखी है और इसके अंदर आपको दोनों दे रखी हैं, डिजिट अंक भी दे रखे हैं और अल्फ़ाबेट भी दे रखा है, तो आपको चेक करना है क्या होगा। देखने से अगर देखो जो क्वेश्चन देखने से ही समझ में आ गया तो वो बहुत ईजी क्वेश्चन होता है, और जो देखने से ना समझ में आया तो वही हमारे लिए टफ बन जाता है। तो शायद ये क्वेश्चन आपको देखते ही समझ में आ रहा होगा कि इसका आंसर क्या होगा, बताइए। यस यस, बहुत बढ़िया, शानदार परफॉर्मेंस। कल की तरह आपको स्पीड से आंसर करने हैं, सबको आंसर करने हैं, जितने स्टूडेंट्स देख रहे हैं सबको आंसर करना है, तभी जाके क्लास का आनंद लिया जाएगा। देखिए क्या होगा, हमें ऊपर दे रखा है 3 और 5, अगर 3 5 को मैं आपस में ऐड कर दूँ तो कितना बन जाता है 8, और 8 पे ही क्या आता है, एच आता है। सेम ऐसे ही अगर 9 और 7 को जोड़ दें तो कितना बन जाता है 16, और 16 नंबर पे क्या आता है, पी आता है। तो ऐसे ही हमें यहाँ कर देना है, 5 और 9 को ऐड कर देना तो कितना आ जाएगा, 5 और 9 कितने हो जाते हैं 14, और 14 नंबर पे क्या आता है, सारे सारे आंसर बताएंगे मुझे क्या आता है 14 नंबर पे हमारा ऑप्शन एन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर है, एन जो है सही आंसर होगा, ए, ऑप्शन ए। क्या इतना समझ में आया? तो चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वहाँ हम थोड़ी सी दिक्कत कर जाते हैं, वहाँ हमें समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन इस टाइप के ये इतना टफ भी नहीं है कि हमें कुछ समझ में ना आए। बाहर की जो नॉइस है उसको आप इग्नोर कीजिए, क्योंकि घर पे हैं तो घर पे बच्चों की आवाज़ें आती रहती है, तो उनको इग्नोर करके आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए।
तो इस क्वेश्चन में आपको अगर देखते ही समझ में आ रहा है कि ये हो क्या रहा है तो आप बड़े ही आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिए आप आंसर कीजिए, बहुत बढ़िया शानदार आंसर आ रहे हैं आपके, क्योंकि हमें कुछ करना नहीं है यहाँ पे। हमें साफ साफ दिख रहा है ये सारे जितने भी नंबर दिख रहे हैं हमें, जितने भी यहाँ नंबर हैं यहाँ नंबर हैं, वो कोई ना कोई किसी ना पर्टिकुलर अंक का क्या है स्क्वायर है, और उस स्क्वायर से ही हमें शायद आंसर मिलेगा। अगर आपको देखते समझ में आ रहा है ये स्क्वायर है तो स्क्वायर को करके देखिए, अगर इनको सबको ऐड करेंगे तो शायद बीच वाले नंबर बन जाए 17, तो ऐसा तो कुछ होगा नहीं क्योंकि 36 49 ये तो बहुत ज़्यादा नंबर बड़ा नंबर है 17 से। तो क्या करते हैं, किस किस का ये स्क्वायर है वो लिख लेते हैं। जैसे 9 स्क्वायर है 3 का, 49 स्क्वायर है 7 का, 36 स्क्वायर है 6 का, और 1 का मतलब 1। इन सबको अगर ऐड कर देते तो हम ये बन जाता है 17, यानी कि शायद ये लॉजिक बन सकता है। अब हम ऑप्शन में देखेंगे कि यही लॉजिक नेक्स्ट डायग्राम में लगाएंगे और फिर यहाँ से निकाल के देखते हैं कि हमारा आंसर सही निकलेगा कि नहीं। यहाँ 2 का 4 है, 2 का स्क्वायर, 16 का मतलब होता है 4, 9 का मतलब होता है फिर से 3 और 25 का मतलब होता है 5। अगर हम इन सबको ऐड करते हैं तो फिर देखते हैं ऑप्शन में क्या मैच हो रहा है। तो ये हो जाएगा 8 4 12, 12 2 16, सॉरी 8 8 4 12, 12 और 2 14, यानी कि हमारा आंसर क्या आ जाएगा तो 14। तो परफेक्ट आंसर हमारा क्या जाएगा सी ऑप्शन। क्या ये समझ में आया? चलिए फिर करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मैं करता हूँ आपका वेट कि ये क्वेश्चन आप ही को करना है, जितनी जल्दी कर सकते हैं आप उतना अच्छा होगा। और ये लॉजिकल, थोड़ा सा लॉजिक वाला क्वेश्चन है तो आपको थोड़ा सा टाइम दिया जाता है और सारे आंसर बताएंगे इसका क्या पीछे गया क्या बताइए। 4 5 7 से 14 बन सकता है, सेम ऐसे ही 9 5 2 से 9 बनेगा, 8 5 9 से क्या बनेगा? अगर हमें समझ में आ गए 5 4 और 7 से 14 बन रहा है तो हमें ये भी समझ आ जाएगा कि 8 5 9 से क्या बनेगा। तो एक बार ट्राई कीजिए, देखते हैं क्या बनता है। अगर हम इन सारे नंबर्स को ऐड कर दें, जैसे 4 और 5 और 7 को ऐड कर दें, तो 4 और 5 को ऐड कर दें और उसमें 7 ऐड कर दें तो देखिए क्या बन जाएगा। 4 4 8, 8 1 9, सॉरी पेन नहीं चला, कितना हो जाएगा 9, और 9 के अंदर 7 जोड़ते हैं तो कितना बन जाएगा 16, लेकिन यहाँ कितना लिखा हुआ है 14, तो इसका मतलब ये तो आंसर हमारा नहीं होगा, जोड़ने से आंसर नहीं हुआ। तो फिर क्या होगा कि अगर देखो ऐसा कुछ नंबर आ जाए, बड़ा नंबर आ जाए, तो मैंने बताया हर क्लास में अगर बड़ा नंबर आया तो वहाँ कहीं ना कहीं हम मल्टीप्लाई करेंगे या फिर स्क्वायर करके कुछ ऐड करेंगे, तभी जाके वो बड़ा नंबर बन सकता है छोटे नंबर से। तो यहाँ क्या करते हैं, ऐड करने से कुछ नहीं बन रहा तो हम स्क्वायर करके ऐड करते हैं। तो क्या करेंगे, स्क्वायर करके ऐड करेंगे तो 4 4 16, 25 और 49, तो इससे भी कुछ होगा क्या, तो इससे भी कुछ भी नहीं होगा, ये भी हमारा कॉन्सेप्ट गलत होगा।
आपका आंसर आ गया। देखिए क्या करना है, जैसे लिखा मेरे पास 4, 5 और 7, इन सबको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा 20, और 20 को हम 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 140, और 140 में हम 10 का भाग दे देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 14 निकल के आ जाएगा, 14 निकल के आ जाएगा, या फिर बोल सकते हो कि एक जीरो को हटा देंगे तो 14 आंसर हमारे पास निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट है 9 5 2, अगर 9 को मैं 5 से गुना कर दूँ और उसको 2 से गुना कर दूँ फिर वापस, तो 9 5 45, 45 को मैं किससे गुना करूँगा 2 से, तो कितने हो जाएंगे 90, और 90 का एक जीरो हटाना है और ये 9 लिख दिया मैंने यहाँ। तो इसका मतलब यही हमारा कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा लग रहा है। बहुत बढ़िया, आपका आंसर शायद आ गया है, परफेक्ट आंसर आया आपका। अब बता दीजिए मुझे फिर से, अब 9 को 5 से गुना कर देंगे तो 45, और 45 को हम किससे गुना कर देंगे 8 से, तो हमारा कितना आ जाएगा 360। 8 पंजे 40, 40 से 0, 8 चौक 32, 32 और 4 36, यानी कि हमारा ऑप्शन क्या बन जाएगा सी, क्योंकि 360 नहीं लिखना, 360 का 0 हटा के हमें 36 लिखना है, तो हमारा आंसर क्या जाएगा option C 36। I hope आपको इतना समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो चलिए कीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखते ही आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ कितना लॉजिकल क्वेश्चन है और कितना आसान भी है। और ये सारे क्वेश्चन मैंने जैसे बता रखा आपको, सारे प्रीवियस एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, और स्पेशली एसएससी के रिपीटेड क्वेश्चन हैं या किसी पर्टिकुलर एग्जाम में आए हुए, एसएससी के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। बहुत ही आसान और शानदार क्वेश्चन है, आप फटाफट कीजिए आंसर। जितने स्टूडेंट देख रहे हैं सारे के सारे आंसर करें। मैं आज से आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि आप लाइक शेयर करें, क्योंकि अगर आपको क्लास पसंद आएगी तो आप खुद पे खुद करेंगे। मेरे बार बार कहने से आपको कोई असर नहीं होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप ज़रूर करेंगे। आंसर करें, लाइक शेयर करें ना करें, लेकिन आंसर ज़रूर करें। बहुत बढ़िया। देखिए क्या किया होगा, यहाँ लिखा हुआ है 4 9 6, तो 4 9 6 से क्या लॉजिक बन सकता है, शायद इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दे तो 9 4 36, और 36 किसका स्क्वायर है, 6 का स्क्वायर है, शायद ऐसा कुछ लॉजिक बन जाए। आगे नंबर लिखा हुआ है 9 और 16, 9 और 16 को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 144, 144, और 144 किसका स्क्वायर है, 12 का स्क्वायर है। परफेक्ट आंसर है। अब हमारे पास यहाँ थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है कि मैं 16 को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि ये 20 बन जाए, और ये 20 किसका स्क्वायर था, 20 का स्क्वायर करेंगे तो क्या बन जाएगा 400 बन जाएगा। 20 का स्क्वायर करेंगे तो क्या बन जाएगा 400। अब देखिए 16 को मैं किस चीज़ से मल्टीप्लाई करूं कि मेरे पास आंसर कितना आ जाए, 400 आ जाए। अब हम यहाँ ऑप्शन से डायरेक्ट ईजी है, कुछ करना नहीं है। अगर हम मान लीजिए कि 25 किसी से पर्टिकुलर संख्या ली हमने, क्योंकि यहाँ कितना लिखा हुआ है 6, और अगर इस 6 को मैं 1 से गुना करूँगा तो 6 ही आ जाएगा, 0 से गुना करूँगा जी, या फिर 60 से, या फिर इसे क्वेश्चन करूँगा, आंसर करूँगा तो बहुत ज़्यादा आंसर निकल जाएगा, 400 नहीं आएगा। अब मेरे पास बचा क्या 25, तो अगर एक बार 25 को मैं मल्टीप्लाई करके देख लेता हूँ कि कितना आएगा, तो 26 जा कितने होते हैं 150, तो 150 के से 0 लिख देंगे और हमारे पास कैरी बच जाएगी 15, और 25 को मैं 1 से गुणा करूँगा तो 25, और 25 में 15 ऐड कर देंगे तो कितना बन जाएगा 40, यानी कि हमारा परफेक्ट आंसर क्या जाएगा 400, यानी कि ऑप्शन क्या जाएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या जाएगा परफेक्ट आंसर सही जाएगा। क्या समझ में आया? आपको क्या करना है, इस 16 को मल्टीप्लाई करना है ऐसी संख्या से कि वहाँ हमारे पास 400 मिल जाए। 400 क्यों किया था, क्योंकि यहाँ हमारे पास 144 आया था, यहाँ हमारे पास 36 आया था, ये स्क्वायर इनका रूट कर देंगे तो हमारे पास ये वैल्यू निकल के आ जाएगी। यहाँ 400 था, 400 का रूट कर देंगे तो हमारे पास 20 निकल के आ गया था, इसीलिए हमने यहाँ 25 से मल्टीप्लाई किया और 25 से मल्टीप्लाई करने से हमारे पास 400 निकल के आया था। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फुल पत्ती वाला क्वेश्चन आया है और ये सिंगल, देखिए यहाँ थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है इस टाइप के क्वेश्चन में, क्योंकि सिंगल डिजिट है और सिंगल यानी कि एक ही डायग्राम मिल जाए हमें और फिर वहाँ कोई लॉजिक लगाए तो फिर तो ऑप्शन पे ही जाना पड़ेगा। तो आपको चेक करना है कि क्या आंसर बन सकता है। बताइए। देखिए पीछे की साइड थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो हो सकता है आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, वॉइस क्लियर ना आए, लेकिन मैंने बताया था ना आपको कि सब चीज़ों को हमें इग्नोर करना है और हमारे जो सामने है उसी पे फोकस करना है। और अभी आपके सामने एक शानदार क्वेश्चन और आपको उसी पे फोकस करना है और आंसर बताना है। बाहर की सारी नॉइज़ को इग्नोर करके क्वेश्चन कीजिए। देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो हमें देखो ऑप्शन पे देखना है, तो ऑप्शन में देखिए कितने बड़े बड़े नंबर हैं। तो एक काम करते हैं, या तो हम सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, और आपको इतना पता है कि अगर दो दो डिजिट की 4 डिजिट हों, 4 अंक हों, तो उनको अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो इनसे भी ज़्यादा बड़ा नंबर बनेगा। तो हम क्या करते हैं, एक काम करते हैं, इनका स्क्वायर कर लेते हैं। जैसे 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144, ठीक बात है। फिर 14 का स्क्वायर 196, आपको ये भी पता है। फिर 13 का स्क्वायर 169, ये भी आपको अच्छे से पता है। फिर 15 का स्क्वायर होता है 225, 15 का स्क्वायर कितना होता है 225। अगर हम इन सबको ऐड कर दें तो कितना बन जाएगा, देखिए ये 10, 10 और 9 19, 19 और 5 24, 24 का 4 लिख दिया हमने और हासिल बच गई 2। फिर आगे ऐड करते हैं, हासिल बच गई 2, तो 2 को मैंने 2 में ऐड कर दिया तो 4, 4 और 6 कितने हो गए 10, 10 और 9 कितने हो गए 19, 19 और 4 कितने हो गए 23, 23 का लिख दिया मैंने 3। फिर से हमारे पास हासिल बच गई 2, कैरी बच गई 2। अब इनको सबको ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा 5 और 5 और 2 कितने हो गए 7, यानी कि हमारा आंसर क्या आया 734। ऑप्शन नंबर सी परफेक्ट, हमारा 734 आंसर निकल के आएगा। क्या इतना समझ में आया? तो अगर आया है तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। पता ही है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा और कैसे होगा। शानदार क्वेश्चन है, मैट्रिक्स का क्वेश्चन, थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है क्योंकि लॉजिकल क्वेश्चन है, एकदम से बिल्कुल आपको एक शानदार लॉजिक लग रहा है इसके अंदर। तो बताना आपको क्या आंसर आएगा।
82 94 44 16 36 16 4 6 4 10 question mark 8। तो हमें देखिए क्या करना है, मैंने जैसे बताया था आपको कि बड़ा आपको अगर देखते ही समझ क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन देखते ही समझ में आ रहा है तो वो बहुत ईजी है, अदरवाइज़ वो ईजी नहीं है। और ईजी बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बार बार क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन पे अप्लाई करना पड़ेगा अपना लॉजिक जो हमने सीखा है, तभी जाके वो क्वेश्चन ईजी बनेगा। बताइए आंसर आपका। तुक्का बिल्कुल भी नहीं लगाना है कि हमने ऐसे चलो तुक्का लगा दिया 19 18 15 13, कोई भी एक तुक्का लगा दिया और कोई एक तो सही जाएगा किसी ना किसी का, तो ऐसा काम बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए हम करके देखते हैं इस क्वेश्चन को कि कैसे होगा। देखिए ऊपर लिखा हुआ है 82, 82 के अंदर हमारे पास दो डिजिट है, 82 के अंदर दो डिजिट है, एक 8 है और एक 2 है। अगर इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितना आ जाएगा 16, और यही हमारे पास 16 लिखा हुआ है। उसके बाद में मेरे पास है 94, अगर 9 और 4 को मैं मल्टीप्लाई कर दूँ, 9 और 4 को मैं मल्टीप्लाई कर दूँ 36 आएगा, ये ठीक है। अगर मैं 4 4 को आपस में मल्टीप्लाई कर दूँ तो कितना आ जाएगा 16 आएगा। यानी कि यहाँ तक हमारा एक रिलेशन बन रहा है, एक लॉजिक बना है, लेकिन हमारा आंसर नहीं आया। फिर आगे चल के देखते हैं कि 4 का ये स्क्वायर है, 4 का ये स्क्वायर है, फिर ये 6 का स्क्वायर है, सेम ऐसे ही काम करना है, 4 का स्क्वायर यहाँ भी 16 बन रहा है, यानी कि ये हमारे पास एक रिलेशन निकल के आया, ना कि हमारा आंसर निकल के आया। ओफो, अब हमें निकालना है कि ये 10 कैसे निकल के आया, इसमें से 10 निकल के आया भी तो कैसे निकल के आया। अब हमें क्या करना पड़ेगा कि ऐसा कहीं ना कोई लॉजिक लगाना पड़ेगा। जैसे हमने लॉजिक लगाया था कि 82 के अंदर लॉजिक लगाया, 82 के अंदर क्या लॉजिक लगाया कि 8 को और 2 को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो मेरे पास 16 निकल के आ गया। सही बात है। अगर अब मैं ये 8 और जो 2 है इसको मैं मल्टीप्लाई ना करके अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूँ, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूँ तो ये क्या बन जाएगा 10, और शायद ये 10 यहाँ लिखा हुआ है। हमें नहीं श्योर नहीं है हम कि यही हमारा आंसर होगा कि, लेकिन एक बार हम ट्राई करके देख रहे हैं, ठीक बात है। फिर हमारे पास दूसरा नंबर लेके आते हैं 44। अगर मैं 4 4 को मल्टीप्लाई ना करके ऐड कर दूँ तो हमारे पास कितना आना चाहिए 8, और वो 8 हमारे पास निकल के आ रहा है, यानी कि हमारा परफेक्ट आंसर जा रहा है। हमें ऐसे ही कुछ करना है। इसके बाद में 94, अगर 94 को मैं आपस में ऐड कर दूंगा तो मेरे पास कितना बन जाएगा 13 बन जाएगा, यानी कि 13 हमारा आंसर बन जाएगा, और यही हमारा परफेक्ट आंसर है, सही आंसर है। आप बोलोगे सर ऐसा क्या लॉजिक बना? ऐसा ही लॉजिक है क्योंकि हमने यहाँ देखा ये 4 का स्क्वायर था, यहाँ 6 का स्क्वायर और 4 का स्क्वायर, फिर इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास नीचे आंसर आ रहा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो नीचे आंसर आ रहा है। पहले हमने क्या किया, यहाँ पे मल्टीप्लाई किया था, अब हम क्या करेंगे इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास लास्ट की रो निकल के आएगी। क्या इतना समझ में आया आपको? तो चलिए कीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओहो, बताइए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और आपको करना है। मुझे बताना है जितने स्टूडेंट देख रहे हैं, जितने मेरे साथी लोग देख रहे हैं, तो सारे इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। और जब तक आप आंसर का जवाब नहीं देंगे, इस क्वेश्चन का जवाब नहीं देंगे, मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। और मुझे आगे बढ़ाने के लिए आपको शेयर गलती से बोल दिया मैंने, शेयर आप करें ना करें, लेकिन आप आंसर करना है। बताइए सर ये क्या है, ये डायग्राम क्या है? एक तो शायद आपको ये डिजिट समझ नहीं आ रही होगी। देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ है, ये जो है ये क्वेश्चन मार्क है, यहाँ बताना क्या आएगा। बहुत बढ़िया, देखिए कैसे करना होगा इस क्वेश्चन को। जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे, कलर चेंज कर लेता हूँ मैं थोड़ा, ब्लू मेरा फेवरेट। अगर मैं 6 को 6 से मल्टीप्लाई करूँगा तो 36 आएगा, 4 को 9 से गुना करूँगा तो यहाँ भी 36 आएगा। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ लगाना है। 8 को 9 से गुणा करूँगा, 8 9 72, 24 3 72, यानी कि हमारे ऊपर और नीचे वाले दाएं और बाएं वाले को नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो सेम हमारे पास आंसर निकल के आ रहा है। अगर ये कॉन्सेप्ट लग रहा है तो सेम आगे यही कॉन्सेप्ट लगेगा। 15 6 90, तो 9 को किससे गुणा करूँ तो 90 आए। तो सर इतना तो ईजी हमें पता है, ये तो आंसर हमें पता है कि 9 को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 10 से। क्या निकालने के लिए, 90 आंसर निकालने के लिए हमें किससे करना पड़ेगा, 10 से। तो हमारा आंसर क्या निकलेगा भाई साहब, 10 निकलेगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एक फिर से एक मिक्स क्वेश्चन वाला, और आपको बताना है क्या निकलेगा ऑप्शन। देखते ही समझ में आ रहा है, ऐसे ऐसे ये छोटे छोटे टुच्चे क्वेश्चन हैं, इनको ये हलवा क्वेश्चन है, बड़े खराब क्वेश्चन है, बकवास क्वेश्चन है, इनको देखते ही करना है हमें। बताइए, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। बस आपकी रफ्तार होनी चाहिए, बढ़ा दो रफ्तार को, जितनी कम रहेगी रफ्तार उतना लॉस रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को बस हाँ मानते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन कुछ अच्छे क्वेश्चन हो वहाँ टाइम लगता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन में टाइम बिल्कुल नहीं लगना चाहिए। करना क्या है, बड़ा इजी क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया आपका आंसर आ गया। देखिए यहाँ 2 और 3 को ऐड किया तो 3 आया, 3 के ऊपर कौन आता है, सी आता है। यहाँ देखिए 9 और 3 कितने होते हैं, 12, और 12 पे कौन आता है, एल आता है भाई साहब। 2 और 8 कितने होते हैं, 2 और 6 कितने होते हैं, 8, 8 पे कौन आता है, एच आता है। 7 और 11 कितने होते हैं, सॉरी 7 और 4 कितने होते हैं, 11, और 11 पर क्या आता है, के, ये आपका फेवरेट 11 के। तो हमारा ऑप्शन क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सर्कल वाला क्वेश्चन है आपके सामने और आपको बता देना है कि आंसर क्या निकलेगा।
आपको बताना है आंसर क्या बनेगा। मैं आपका वेट कर रहूँगा, आपके आंसर्स का वेट करूँगा। बताइए बताइए आंसर बताइए मुझे, फटाफट आंसर बताइए। 10, 15, 12, 8। देखिए ऐसा क्वेश्चन हमने लास्ट अभी भी किया था, दो क्वेश्चन से पहले भी किया था कि जहां हमें एक सिंगल डायग्राम, एक सिंगल डिजिट के बारे में पूछ लें तो वहां हमें थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है और वहां हम हेल्प कर लेते हैं ऑप्शंस की। तो हमें ये क्वेश्चंस भी ऑप्शन की हेल्प के बगैर ये हम नहीं कर पाएंगे और ऑप्शन को ही हमें लेना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ होगा कि यहाँ ये जो बीच वाला नंबर है, ये बीच वाला नंबर इस बाहर वाले नंबर से कहीं ना कहीं रिलेट हो रहा हो। तो ये इस तो चेक करना है हमें बाहर वाले नंबर से रिलेट करना है अंदर वाले नंबर को, यानी कि 50 को कैसे रिलेट करेंगे। एक काम करते हैं, इन सबको ऐड कर लेते हैं। तो ऐड करने का तरीका देखिए, ऐड कैसे करेंगे। जैसे नंबर है ये 36 और 4 कितने हो गए 40। 40 के अंदर बीच में हम 18 ऐड कर देंगे तो 40, 50, 58 कितने हो गए 58। 58 के अंदर ऐड कर देंगे हम कितने हैं ये 34, यानी कि 34 नंबर ऐड कर देंगे। साफ लिख लेते हैं थोड़ा सा, यानी कि 58 के अंदर हम ऐड कर देंगे कितना 34। तो इन सबको ऐड कर दिया तो क्या बना ये 2 और ये 9, यानी कि 92। अब 92 के अंदर हम क्या ऐड करें कि 50 बन जाए। अब भाई साहब ये 50 का लॉजिक क्या होगा, या तो किसी नंबर का हाफ होगा या फिर किसी किसी ना किसी चीज़ में मल्टीप्लाई होगा। अगर हम यहाँ मान लीजिए कि इस 92 के अंदर 15 को ऐड कर दें तो मेरे पास बन जाएगा 107, और 107 से 50 कैसे बनेगा, ना तो ये हाफ है ना कोई मल्टीप्लाई है। तो एक काम करते हैं, शायद हम इसको 100 बना लें और 100 का हाफ कर दें। तो 92 को 100 बनाने के लिए हम क्या ऐड करेंगे, जो ऑप्शन में है उन्हीं में से, तो हम सर 8 ऐड कर लेते हैं। तो कितना हो जाएगा, 8 ऐड करते ही 100 हो जाएगा और 100 का ये बीच वाला रिलेशन निकल के आ जाएगा 50, यानी कि इसका हाफ कर देंगे हम तो हमारा आंसर आ जाएगा 50, यानी कि हमारा ऑप्शन क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर डी परफेक्ट जाएगा। क्या इतना समझ में आया? बाहर वाले नंबर को ऐड कर देना है और फिर बीच वाले नंबर से रिलेट करना है। ये ऑप्शन बताइए। अगर ये क्वेश्चन आपको, जैसे कि आपको क्यूब आ रहा हो, अगर आपको क्यूब आता है तो ये आप फटाफट मतलब एक सेकंड के अंदर कर सकते हैं ये क्वेश्चन। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको नंबर गिनना है 2 4 6 5 6 7 8, ऐसे वो नंबर ऐड काउंट करते करते आपका आंसर निकल के आ जाएगा। बता दीजिए। हाँ शानदार, बहुत बढ़िया, आंसर आना स्टार्ट हो गया आपका। क्या निकल के आया आंसर? जो रह गए वो भी अपना आंसर करें, एक दो बच्चों से काम नहीं चलेगा, जितने हो आप सारे के सारे आंसर करो, फटाफट आंसर कीजिए। बहुत बढ़िया। देखिए ये 2 8 क्या है, 8 किसका क्यूब है भाई साहब, ये 2 का क्यूब है। 8 किसका क्यूब है, 2 का। 27 किसका क्यूब है, 3 का। 64 किसका क्यूब है, 4 का। 125 किसका क्यूब है, 5 का। 216 किसका क्यूब है, 6 का। और यहाँ क्या आएगा अब, 7 का क्यूब, और 7 का क्यूब इनमें से क्या पता है आपको, 7 का क्यूब होता है 343। तो हमारा आंसर क्या निकल जाएगा, 343। परफेक्ट आंसर क्या होगा, 343।
तो आपको समझ में आया होगा कि इसका परफेक्ट आंसर क्या होगा। आपको देखते ही समझ में आ गया था कि इसका आंसर कितना निकलेगा, 343 हमारा सही आंसर होगा। क्या इतना समझ में आया? तो अगर समझ में आ गया है तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देरी किस चीज़ की, बताइए। एक सर्कल है और सर्कल के बीच में एक नंबर और दे रखा है, वो नंबर हमें बताना है कि ये आया कैसे। और हमारे पास नंबर है 2 3 4 5 और इनसे बनाना है मुझे 26, 26 स्पेशल। अरे बात समझ में, बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन आपके सामने है और आपको बताना आंसर क्या होगा। देखिए फिर से मैंने एक बात आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ, अगर कहीं आपको बड़ा नंबर दिख रहा है तो बड़ा नंबर दो ही तरीकों से निकल सकता है, या तो सभी संख्या को ऐड कर दो या फिर स्क्वायर करके कुछ ऐड करना पड़ेगा आपको, तभी जाके बड़ा नंबर बन सकता है। और मल्टीप्लाई भी हो सकता है, मैं भी मल्टीप्लाई हो जाए, इन तीन से कुछ बाहर कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि बड़ा नंबर बनाना है तो हमें स्क्वायर करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा या फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आप बताइए इस लॉजिक यहाँ क्या लॉजिक लगेगा, बताइए यहाँ लॉजिक क्या लगेगा। आप आंसर आने चाहिए आपके। ये कंप्लीट डायग्राम नहीं है, चलो छोड़िए। अब देखिए हमारे पास नंबर क्या क्या दे रखा है यहाँ। सर नंबर आपको दे रखा है 3 4 5 और 2। अगर हम इन सबको ऐड करके 26 लाने की कोशिश करें तो देखिए क्या बनेगा। तो ये नंबर कितना बन जाएगा, 5 3 2 4 कितना बन जाता है 10 और 14, यानी कि 14 से कितना बनाना है हमें 26, तो 14 दूनी 28 माइनस 2, शायद ऐसा कुछ लॉजिक बन सकता है। लेकिन आगे वाले डायग्राम में फिगर में जाएंगे तो ऐसा कुछ लॉजिक बनेगा नहीं। फिर क्या बनेगा, कुछ और ट्राई करके देखते हैं। शायद ऊपर वाली संख्या को आपस में मल्टीप्लाई कर दें, तो ऊपर वाली संख्या कितनी है हमारे पास 3 और 4 है, 3 और 4 को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना बन जाएगा मेरे पास 12 बन जाएगा। और नीचे वाली संख्या कितनी है 10, यानी कि 5 दूनी 10, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ भी 22 बन रहा है, यानी कि 26 नहीं बन रहा, यानी ये लॉजिक भी नहीं लगेगा। फिर और क्या लॉजिक हो सकता है, शायद एक बार क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। जैसे क्रॉस क्या होता है, यहाँ 3 है और ये 2 है, तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, तो 3 और 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 6, और यहाँ इनको दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 5 20, यानी कि अब हमारे पास कितना आ गया 26। शायद ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट लग सकता है। अगर ये ट्राई करके देखेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन में, अगर यहाँ लग रहा है तो हाँ शायद हो सकता है। देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 6 पंजे 30, 6 5 30 और 4 3 है 12, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना बन जाएगा 42, यानी कि हमारा आंसर परफेक्ट यही बनेगा। कौन सा, कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है हमें और फिर उनको ऐड कर देना है, तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। हमें यहाँ आंसर कैसे निकल गया, 4 5 20 कितने हो जाएंगे 20, और 6 7 42, और इन दोनों को नंबर को ऐड कर देंगे तो 2 और 6, यानी कि कितना आ गए 62। और हमारा परफेक्ट आंसर कौन सा जाएगा 62, और 62 कहाँ पे लिखा हुआ है, 62 लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी के अंदर। क्या इतना सा समझ में आया आपको? हमें क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है और क्रॉस मल्टीप्लाई करके इन दोनों को ऐड कर देना है, तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, बहुत जानदार जबरदस्त।
मुझे आंसर चाहिए इस क्वेश्चन का। देखो आपको देखने में ये मुझे पता है स्किप करोगे आप इस क्वेश्चन को, लेकिन स्किप करने की कोई ज़रूरत है नहीं। जब मैं बताऊंगा तो आपको ये लगेगा सर बड़ा इजी क्वेश्चन था, सॉरी। और इस इजी क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगी, बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और प्रैक्टिस तो कैसे होगी, हमें बताना है कि यहाँ नंबर क्या निकल के आएगा। बताइए, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूँ भाई, मुझे आंसर चाहिए, मुझे आंसर, अरे क्या हो गया, मुझे आंसर चाहिए, बताइए आंसर क्या होगा। मैं ऐसे फूल पत्तियाँ बना रहा हूँ, आप अपना आंसर निकालिए। देखिए क्या करना होगा, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ सर ये बड़ा नंबर हो सकता है, लेकिन बड़े नंबर की वजह से यहाँ कोई दिक्कत हो सकती है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, शायद ये क्वेश्चन कटा हुआ आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। मैं बता देता हूँ आपको यहाँ नंबर क्या आएगा। यहाँ मैं बता देता हूँ नंबर क्या होगा। यहाँ देखिए ऊपर तो है ये जो है, यहाँ आएगा 1 नंबर, लिख लीजिए 1, और यहाँ जो है यहाँ आएगा 4 नंबर। तो अब शायद आपकी कंप्लीट बन गई। ये स्क्रीन छोटी होने की वजह से यहाँ नंबर लिख नहीं पा रहे। यहाँ 1 नंबर होगा और दूसरे डायग्राम में ऊपर 4 नंबर होंगे। और अब मुझे बताना आंसर क्या होगा। देखिए कुछ नहीं करना, ऊपर नंबर कितना है 914 915, तो 9 1 5 नंबर लिखा हुआ है। नीचे कितना लिखा हुआ है 364, ये 3 6 4, इन दोनों को हम घटा देंगे तो कितना बन जाएगा 551। यही हमारा आंसर था, बीच गोले में यही लिखा हुआ था 551। नेक्स्ट पे चल के देख लीजिए, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है 5 4 3 और इसके अंदर माइनस कर देना है 7 8 9, और इसको माइनस करेंगे तो 246, यही नंबर निकल के आएगा। आप देख लीजिए कैलकुलेट करके। सेम डिटो हमारे थर्ड क्वेश्चन में चलना है। यहाँ लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, पेन का कलर अच्छा नहीं लग रहा। यहाँ लिखा हुआ है 8 6 3 और इसके अंदर घटा देना है हमें 2 4 1 को, तो कितना बच जाएगा, ये 2 बच गया, यहाँ भी 2 बच गया, यहाँ 6 बच गया, तो हमारा परफेक्ट आंसर क्या बन जाएगा भाई साहब, हमारा परफेक्ट आंसर 622, यानी ऑप्शन नंबर बी। हमें कुछ नहीं करना था, बड़े नंबर में से ऊपर वाले नंबर में से नीचे वाले नंबर को घटा देना था, वही हमारा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन हो सकता है, यहाँ हमें थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कि कैसे कर पाएंगे, क्योंकि इनमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है।
लेकिन मैंने बताया था कि अगर देखना है हमें ध्यान से देखना है ये नंबर होगा कैसे। बीच वाला नंबर क्या हो सकता है, दोनों साइड से मल्टीप्लाई करके या फिर ऊपर वाली संख्या को ऐड करके नीचे वाली संख्या को घटा के, कुछ भी बन सकता है। और आपको देखना है यहाँ होगा क्या। मुझे देखते ही समझ में आ गया, आपको भी देखते ही समझ में आना चाहिए था कि क्या होगा। शायद आपको थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी इस एक ऑप्शन में कि यहाँ क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ जो है ये नंबर आपको समझ नहीं आ रहा, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ, यहाँ नंबर होगा 62, ठीक है। और बाकी कहीं और भी दिक्कत हो तो आप बता दीजिए। देखिए क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना है, एक छोटा सा काम करना है। जैसे बीच वाले नंबर है उस पर फोकस कीजिए, बीच वाले नंबर पे फोकस कीजिए। कितना नंबर है, 18। कितना नंबर है, 18 नंबर है। इस 18 आगे यहाँ क्या लिखा हुआ है, 24 नंबर लिखा हुआ है, तो यहाँ क्या आएगा, हमें ये चेक करना है। तो ये देखिए 18 से हम यहाँ चलें, जैसे मैं कलर चेंज करके बताता हूँ आपको कि अगर मैं 18 से चलूँ, 18 से कहाँ जाऊँ मैं, 36 पे, 36 से 54, 54 से कहाँ जाऊँ 72, 72 से जाऊँ 90। इसका मतलब क्या है, ये तो एक सीरीज़ बन रही है और इस सीरीज़ से हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। या फिर एक दूसरा काम क्या कर सकते हैं आप, दूसरा ये भी कर सकते हैं कि आप 18 को 2 से मल्टीप्लाई करें, 18 को 3 से मल्टीप्लाई करें, 18 को 4 से करें और 18 को 5 से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये आपका आंसर बन जाएगा। या फिर 18 का आप टेबल बोल सकते हैं, 18 दूनी 36, 18 3 54, 18 3 18 4 72, 18 5 90, यानी कि टेबल बोलने से भी आ जाएगा। यहाँ 2 से मल्टीप्लाई, 3 से मल्टीप्लाई, 4 से मल्टीप्लाई और 5 से मल्टीप्लाई। सेम ऐसे आगे करना है। 24 को यहाँ 2 से करना है 48, 24 को 3 से करना है 72, 24 को 4 से करना है 96 और 24 को 5 से करना है 120। लेकिन अब यहाँ क्या करें कि यहाँ क्या नंबर लिखें, इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या मार्क नंबर लिखें कि 62 बन जाए। तो 62 का हाफ करेंगे, तो 62 का हाफ कितना है सर, एक ही नंबर है जो हम आपके ऑप्शन में दिखाई दे रहा है और वो है कितना, 13। क्योंकि अगर हम 13 को लिखेंगे तभी जाके हमारे पास आंसर बनेगा क्या। अगर मैं यहाँ 31 लिख लेता हूँ, अगर मैं यहाँ 31 लिख देता हूँ तो 31 से ही तो हम कहाँ जाएंगे, 62 पे जाएंगे और 62 पे जाएंगे और 62 फिर इसको 3 गुना करेंगे किसको, 31 को, तो हमारे पास कितना बनेगा, 93 बनेगा। तो हमारा राइट आंसर क्या बनेगा, 31 बनेगा। उम्मीद करता हूँ आपको इतना सा क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन था आज के प्रैक्टिस सेशन में, मज़ा आया होगा। और बने रहिए हमारे साथ और करते ही रहिए अपनी तैयारी को आजमाते रहिए और तैयारी को और मजबूत बनाने के लिए अब ये प्रैक्टिस सेट ज्वाइन किए रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।